हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका forever Unique में। आ, दोस्तों काफ़ी दिन से काफ़ी सारे शोज चल रहे थे, इस वजह से मैं वीडियोस आप लोगों को नहीं दे पाया, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। आज हम लोग बहुत ही ज़रूरी टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। आप सभी लोग कहीं ना कहीं हर हर रोज़ कह लीजिए या हर प्रोग्राम के टाइम में मैं देखता हूँ कि आप माइक जब लेते हैं तो कहीं ना कहीं दिल में कसमकस होती है कि कौन सा माइक लें, किस तरीके से लें, क्या ऐसे पैरामीटर हैं या क्या क्या ऐसे स्पेक हैं जिनको देखकर हम लोगों को माइक लेना चाहिए। दोस्तों आज मैं एक ऐसे पैरामीटर के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं जिसके बारे में शायद बहुत कम लोग जानते हैं या नहीं जानते हैं, और आप लोग microphone खरीदते समय इस बहुत ज़रूरी पैरामीटर को देखते ही नहीं है कि इसका मतलब क्या होता है या इसे हम लोग किस तरीके से समझ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने वाला हूं आज microphone के Nominal impedance के बारे में। अगर आप लोगों को पिछला कुछ याद हो तो इसके पहले मैंने एक Studio Master 300 I instrument microphone जो है उसके बारे में वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं आने वाले समय में Nominal impedance के बारे में वीडियो आप लोगों को ज़रूर दूंगा। तो आज हम लोग जानते हैं कि ये Nominal impedance क्या होता है, इसका क्या फ़ायदा है या क्या नुकसान है, इसे ज़्यादा होना चाहिए कि कम होना चाहिए, इन सभी विषयों पर हम लोग चर्चा करेंगे। आगे बढ़ने से पहले जल्दी से एक लाइक ठोक दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप नए हैं तो। दोस्तों आप जब भी microphone खरीदने जाते हैं आप लोग देखते होंगे उसके साथ एक यूज़र मैनुअल कह लीजिए या क्विक स्टार्ट गाइड कह लीजिए, उसको जब आप लोग देखते हैं तो उसमें आपको एक छोटा सा जो है यूज़र मैनुअल देखने को मिलता है। और दोस्तों उसमें एक पैरामीटर भी लिखा होता है जिसे Nominal impedance कहते हैं। अब Nominal impedance आप लोग देखते हैं कि किसी में 150 ओम्स लिखा हुआ है, किसी में 300 ओम्स लिखा हुआ है, किसी में 600 ओम्स लिखा हुआ है। अब इससे क्या साबित होता है, इसको देख लेने से क्या पता चलता है कि इसके क्या फायदे हैं या क्या नुकसान है। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, थोड़ा आप लोग अचंभित जरूर होंगे, microphone में जब हम लोग बोलते हैं, microphone क्या है दोस्तों? microphone एक ट्रांसड्यूसर होता है जो कि एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करता है, यानी कि हमारी जो आवाज की एनर्जी है उसको वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है दोस्तों। और आपको बता दूं, जब एनर्जी में कन्वर्ट होगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, तो जाहिर सी बात है वोल्टेज दो प्रकार की हो सकती है, या तो एसी वोल्टेज होगी या फिर डीसी वोल्टेज होगी दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं कि microphone से जो वोल्टेज निकलती है मिक्सर के लिए वो एक एसी वोल्टेज होती है। अब काफ़ी सारे लोग कमेंट में लिखेंगे नहीं सर डीसी होती है, डीसी होती है। तो मेरा उन लोगों से एक सीधा सा सवाल है, अगर डीसी है तो आप प्रूफ कर दीजिए और एसी को मैं प्रूफ किए देता हूं।
दोस्तों डीसी में कोई भी फ्रीक्वेंसी नहीं होती है, आपको बता दूं डीसी वोल्टेज में कोई भी फ्रीक्वेंसी नहीं होती है। हमारा जो एसी वोल्टेज है उसके अंदर फ्रीक्वेंसी होती है। तो microphone से मिक्सर तक जो वोल्टेज जाती है वो एसी वोल्टेज है। इस बात को आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा, और फिर भी अगर कुछ डाउट हो तो आप लोग गूगल तो कर ही सकते हैं ना। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस एसी वोल्टेज के अंदर में दोस्तों impedance होता है। impedance क्या है? impedance एसी वोल्टेज का रेजिस्टेंस है। अब ये क्या करता है, इस रेजिस्टेंस का क्या काम है यहाँ पर दोस्तों? इस रेजिस्टेंस का काम होता है आपका जो ऑडियो सिग्नल का फ्लो हो रहा है, यानी कि आपका जो ऑडियो सिग्नल हमारी मिक्सर तक जा रहा है उसको ये impedance जो है कंट्रोल करता है दोस्तों। इसके फ्लो को ये impedance कंट्रोल करता है। बेसिकली हम लोगों को ना केवल microphone impedance के बारे में जानना चाहिए, बल्कि हमें दोस्तों लोड impedance के बारे में भी जानना चाहिए। लोड impedance क्या होता है दोस्तों? आपके मिक्सर में जो प्री एम्पलीफायर लगा हुआ है, जहां पर जाकर आपकी केबल लगती है microphone की मिक्सर में, उसे हम लोग बोलते हैं लोड impedance दोस्तों। अब इन दोनों के बीच में एक रिलेशन है दोस्तों। आप लोग जानते हैं microphone से हमने केबल निकाला, हमारे मिक्सर में हमने केबल डाला, चाहे कोई भी हो, एनालॉग हो या इस तरीके का डिजिटल हो, microphone भी कोई सा हो, चाहे सेनाइजर ले, श्योर ले, कोई भी ले, माइक तो माइक है, मिक्सर तो मिक्सर है दोस्तों। ओके, तो जब भी आप microphone से केबल निकालकर मिक्सर में डालते हैं दोस्तों, आप लोग देखेंगे दोनों के बीच में एक सर्किट कंप्लीट हो रहा है, क्योंकि माइक लगाए बिना प्री एम्प से कोई काम है नहीं हमारा, तो जाहिर सी बात है वो अधूरा है। और जब तक हम microphone को मिक्सर में नहीं लगा देंगे या किसी भी तरीके के इनपुट, चाहे आप एम्पलीफायर में लगाते हो या कुछ और में लगाते हो, तो वो भी सर्किट हमारा कंप्लीट नहीं होगा दोस्तों। इन दोनों के बीच में एक रेजिस्टेंस होता है। बेसिकली दो रेजिस्टेंस होते हैं, एक होता है microphone का आउटपुट रेजिस्टेंस और दूसरा होता है हमारे मिक्सर का लोड impedance. ओके फ्रेंड्स, तो दोनों के बीच में एक सर्किट तैयार हो रहा है। थोड़ा सा Nominal impedance भी समझ लेते हैं दोस्तों। ये जो Nominal impedance है ये एक्चुअल में फ्रीक्वेंसी स्पेसिफिक है। ओके, ये एक्चुअल में जो फ्रीक्वेंसी ग्राफ आप लोगों को कंपनी के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है उसमें ये बताया जाता है। और हाँ, आपको बता दूं, Nominal impedance जो है ये एक्चुअल नहीं होता है दोस्तों, ये आपको अप्रोक्सीमेटली दिया जाता है कि हाँ लगभग इस माइक का इतना Nominal impedance होगा। किसी भी कंपनी के लिए एक प्रॉपर impedance बता पाना मुश्किल होता है दोस्तों, तो इसको अप्रोक्सीमेटली आप लोगों को दिया जाता है दोस्तों। हालांकि कुछ कंपनियां आजकल एक्चुअल impedance भी देने लग गई हैं, उनके बारे में भी हम लोग आगे चर्चा करेंगे। हालांकि मुझे पता है फाइनली अभी भी आप लोगों को यह समझ में नहीं आया कि एक्चुअल इसके फायदे क्या हैं और नुकसान क्या हैं, इस पर भी हम लोग आगे चर्चा करने वाले हैं। पहले कुछ छोटी-छोटी चीजें जान लेते हैं दोस्तों। अभी दोस्तों microphone से जो मिक्सर तक वोल्टेज आ रही वो हमारी एसी है, तो जाहिर सी बात है इसमें दोनों ही टाइप की एनर्जी होगी दोस्तों, पॉजिटिव एनर्जी भी होगी और नेगेटिव एनर्जी भी होगी दोस्तों। बेसिकली Nominal impedance या microphone के impedance को हम लोग तीन तरीके से बांट सकते हैं।
पहला है लो impedance, दूसरा है मीडियम impedance और तीसरा है हाई impedance. लो impedance को हम लोग मानते हैं दोस्तों 50 ओम से लेकर 600 ओम तक। मीडियम impedance हम लोग मानते हैं दोस्तों 600 से लेकर 10000 ओम्स तक, और 10000 ओम के ऊपर का जो भी माइक आता है दोस्तों उसे हम लोग हाई impedance microphone बोलते हैं दोस्तों। अब आप लोगों ने ज़्यादातर देखा होगा कि चाहे श्योर कह लीजिए, सेनाइजर कह लीजिए, behringer कह लीजिए, ऑडियो टेक्निका कह लीजिए, जितने भी अच्छे ब्रांड हैं, जितने भी प्रोफेशनल माइक्रोफोन्स हैं, आप देखेंगे कि ये लो impedance microphone यूज करते हैं। अगर मैं उदाहरण के तौर पर बताना चाहूं तो श्योर का जो एस एम फिफ्टी एट है आप लोग देखेंगे, चाहे बीटा कह लीजिए या नॉर्मल कह लीजिए, इसका Nominal impedance 150 ओम है। वहीं एस एम फिफ्टी सेवन जो इंस्ट्रूमेंटल microphone आता है उसका भी 150 ओम impedance है। अगर हम लोग behringer की बात करते हैं, चाहे, अ, एस एल सेवेंटी फाइव सी की बात करें, उसका भी 150 ओम्स का Nominal impedance है दोस्तों। वहीं अगर हम लोग जे टी एस पर जाते हैं तो आप लोग देखेंगे उसका Nominal impedance 600 ओम का है। अब आप कैसे फर्क निकालेंगे कि एक का 150 ओम का है, ऊपर से ये महंगा भी है, है ना, एक का 600 ओम है, ऊपर से ये microphone सस्ता भी है। जे टी एस टी के 600 या 350 कोई सा भी ले लीजिए आप, लगभग 600 ओम का Nominal impedance इनका होता है। आप इनके Website पर जाकर एक बार विजिट भी कर सकते हैं, हालांकि मैंने यहां पर इसका स्पेसिफिकेशन डाल भी दिया है। ओके, वहीं अगर हम लोग श्योर के सस्ते माइक की तरफ चलते हैं, एस वी हंड्रेड जो सबसे सस्ता माइक श्योर का आता है, उसका Nominal impedance आप लोग देखेंगे तो 600 ओम का Nominal impedance उसका भी है दोस्तों। Studio Master 300 आई जिसका कुछ दिनों पहले मैंने रिव्यू किया था, आप लोग देखेंगे उसका भी जो Nominal impedance है वो भी 600 ओम का ही है दोस्तों। तो ऐसे सब अलग-अलग microphone के अलग-अलग Nominal impedance है, लेकिन इसमें एक चीज आपने नोटिस करी होगी कि जो महंगे माइक हैं दोस्तों उनका जो Nominal impedance है वो 150 ओम से ज्यादा नहीं है, और वहीं जो सस्ते माइक हैं, चाहे वो श्योर के हों, सेनाइजर के हों या जे टी एस के हैं या और भी किसी कंपनी के हैं, तो सस्ते माइक का Nominal impedance आप लोग देखेंगे कि वो ज्यादा है, 600 ओम तक का उसका Nominal impedance है दोस्तों। इसका मतलब यह है कि जो अच्छे और प्रोफेशनल माइक होते हैं उनका impedance कम होता है और जो सस्ते माइक होते हैं उनका impedance ज्यादा होता है। अब ऐसा क्यों होता है दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी समझने वाली बात है। दोस्तों सस्ते माइक जब आप लोग खरीदते हैं, मुझे पता है बहुत सारे लोग वो ढाई सौ रुपये वाला, आजकल पता नहीं शायद रेट बढ़ गया होगा, ढाई सौ रुपये वाला बीटा का माइक लेकर के आते थे और तारीफ करते नहीं थकते थे, सर इसमें गेन नहीं खोलना पड़ता है और बहुत अच्छे तरीके से इसमें साउंड आता है। एक्चुअल बात वो नहीं है, बात ये है दोस्तों कि अगर आपके microphone का Nominal impedance ज़्यादा है, आप लोग देखेंगे कि बहुत कम गेन के अंदर उसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा खुल रहा है। वैसे आपकी जानकारी के लिए एक चीज़ और बता दूं, जब माइक लेवल सिग्नल को हम लोग लाइन लेवल सिग्नल पर ले जाते हैं तो उसके लिए आपके मिक्सर में एक छोटा सा सर्किट लगा होता है जिसे हम लोग प्री एम्प बोलते हैं दोस्तों।
तो ये जो प्री एम्प होता है ना, यही हमारा लोड impedance भी होता है दोस्तों। अब जो हमारा microphone का आउटपुट impedance है दोस्तों, अगर मान के चलिए वो 50 ओम है, सपोज कर लीजिए 50 ओम का है, और वहीं अगर हम लोगों का जो प्री एम्पलीफायर है उसको हम लोग बोलेंगे दोस्तों लोड impedance बोलेंगे, है ना। थोड़ी जानकारी वाला वीडियो, मुझे पता है कि थोड़ा आप लोगों को बोरिंग लग सकता है, पर जानकारी बहुत काम की है, ध्यान से सुनिएगा। तो जो लोड impedance होता है दोस्तों वो वन किलो ओम का होना चाहिए। इससे आप लोग क्या समझते हैं, microphone का आउटपुट impedance और प्री एम्पलीफायर का लोड impedance, यानी कि लोड impedance microphone impedance से 10 गुना ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। तब हम लोग उस सिग्नल को लाइन लेवल सिग्नल पर लेकर जाते हैं दोस्तों। यानी कि दो तरीके के पोर्ट होते हैं ना आपके मिक्सर में, एक होता है आपका माइक लगाने वाला पिन होता है और एक जैक लगाने वाला पिन होता है। आपको देसी भाषा में समझाता हूं मैं, है ना। दो टाइप के पिन होते हैं। तो दोस्तों microphone आप कोई सा भी लगाएं, आपको मैं बता दूं, जब आप प्री एम्प में लगाते हैं, यानी कि आप जब माइक जहां लगता है एक्सएलआर वाला वहां लगाते हैं, तब उसके बीच में एक सर्किट लगा होता है जिसको हम लोग प्री एम्प बोलते हैं, और वो वापस से उसको उस लाइन लेवल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है ना। जो हमारा माइक का सिग्नल होता है उसको वो उसमें कन्वर्ट करता है। आपके सिग्नल को बढ़ाने का काम किसका है, प्री एम्पलीफायर का है दोस्तों। वो बढ़ाएगा, उसके बाद उसको लाइन लेवल इनपुट पर लेकर जाता है दोस्तों। तो हमेशा आपका जो प्री एम्प है वो 10 गुना होना चाहिए microphone के आउटपुट impedance से, ठीक है। अब ऐसे में मान के चलिए आपने कोई मिक्सर खरीदा, उसका जो लोड impedance है वो समझ लीजिए 3000 किलो ओम या 4000 किलो ओम का है। अब अगर उसमें आपने microphone लगा दिया जिसका impedance पहले से ही बहुत हाई है, तो आप देखेंगे कि उसके अंदर में साउंड आपको हो सकता है तेज साउंड आएगा, एक्चुअल में उसको प्री एम्प की जरूरत ही नहीं है। अगर आपके पास कोई हाई impedance माइक है उसको आप डायरेक्ट लाइन इनपुट में डालिए, समझ रहे हैं मेरी बात को। जैसे आप जेटीएस चलाते हैं 600 ओम है उसका, या और भी श्योर का एस वी हंड्रेड चलाते हैं उसका भी 600 ओम है। इसको आप लोग डायरेक्ट लाइन लेवल इनपुट में डालिए, आप लोग माइक लेवल इनपुट में मत डालिएगा, क्योंकि उसका फायदा नहीं है। एक्चुअल में वो बहुत ज़्यादा बूस्ट हो रहा है सिग्नल, उसे उतना बूस्ट होने की आवश्यकता नहीं है। तो ये तो हो गई पहली बात कि ये कन्वर्जन में दिक्कत है। अगर आपका हाई impedance माइक है तो कन्वर्ट होने में दिक्कत आएगा, ठीक है। यानी कि बहुत कम गेन या बिल्कुल कम गेन में आपका बहुत ज़्यादा लेवल चला जाएगा, जिससे आपको गेन स्टेजिंग करने में बहुत सारी समस्याएं आएंगी दोस्तों। आपको जीरो डीबी का लेवल मेंटेन करने में बहुत सारी समस्याएं आएंगी। आगे हम लोग इसके दूसरे नुकसान की बात करते हैं। मैं आपको बता दूं, ये जितने भी ज़्यादा impedance वाले microphone है ये सारे के सारे सस्ते microphone होते हैं, ठीक है। अगर आप अच्छा microphone लेने जाएंगे तो आपको 150 ओम, 100 ओम नॉमिनल impedance वाला ही लेना चाहिए, अधिकतम 200 ओम, ठीक है। उससे ज़्यादा का आपको नहीं लेना चाहिए अगर प्रोफेशनल माइक की हम बात कर रहे हैं तो, है ना। अब इसके मैं नुकसान के बारे में और थोड़ी सी चर्चा आप लोगों से कर लेता हूं।
जब भी आप लोग हाई impedance का microphone लेते हैं तो इसमें आप देखेंगे अगर आपने केबल लंबी लगा दी है दोस्तों तो इसमें एक फिल्टर जनरेट हो जाता है। फिल्टर मतलब लो पास फिल्टर इसमें आ जाता है, यानी कि वो microphone आप लोग देखेंगे कि बड़ी मोटी मोटी सी आवाज उसके अंदर से निकल रही है, उसके अंदर से आप लोग देखेंगे शार्पनेस गायब है, है ना। जब जैसे आप J T S T K six hundred को ट्राई कर लीजिएगा लंबी केबल के साथ में, आप देखेंगे जैसे जैसे केबल लंबी होती जाएगी उसकी आवाज मोटी ही रह जाएगी, आपका शार्प जो है वो कट होता चला जाएगा, ठीक है। इससे क्या होगा, आपकी क्वालिटी खराब हो जाएगी, साउंड भी, साउंड के अंदर डिस्टॉर्शन बहुत आ जाएगा, बहुत पुअर क्वालिटी का ऑडियो सिग्नल आपके मिक्सर तक पहुंचेगा दोस्तों। वहीं अगर हम लोग श्योर एस एम फिफ्टी एट की बात करते हैं या और किसी अच्छे microphone की बात करते हैं तो आप देखेंगे आप बहुत लंबा केबल भी लगा देंगे तो भी उसकी क्वालिटी बनी रहती है दोस्तों, कोई भी उसमें फिल्टर जो है वो नहीं लग पाता है, ठीक है। तो और लो पास फिल्टर एक्चुअल वैसे भी हमें अगर वोकल वगैरह में आपने माइक दिया है तो लो की जरूरत नहीं, तब तो आपको विशेष तकलीफ हो जाएगी, शार्प आपके पास बचा नहीं है और लो जो है आपके पास बहुत सारा है। इधर अगर आपने लो कट लगाया तो आपका microphone का साउंड वैसे ही खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो ओवरऑल इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य ये था, अगर आपको मैं संक्षिप्त में बताऊं तो लो impedance वाले microphone अच्छे होते हैं, हाई impedance वाले microphone सस्ते होते हैं, ठीक है। इसे हम बुरा नहीं कहेंगे, इसे हम सस्ता कहेंगे, जो मार्केट से आप सस्ते माइक लेकर आते हैं। हाई impedance है तो इसमें लो पास फिल्टर लग जाएगा, यानी कि मोटा मोटा सा आवाज आएगा। दूसरी बात, साउंड अच्छा नहीं आएगा। अगर आप लोग लो impedance microphone लेते हैं, जैसे श्योर एस एम फिफ्टी एट वगैरह आप लेते हैं, तो आप देखेंगे कि इसमें आपको कहीं भी कोई फिल्टर देखने नहीं मिलेगा। आप कितना भी लंबा केबल लगाएं इसमें कोई समस्या नहीं आने वाली दोस्तों। तो ओवरऑल कौन सा माइक खरीदना चाहिए, हमें हमेशा लो impedance वाला microphone खरीदना चाहिए। एक छोटी सी जानकारी और दी मैंने आपको, वो जानकारी ये थी, अगर आपके पास हाई impedance microphone है तो आप उसको लाइन लेवल इनपुट में लगाएं, माइक लेवल इनपुट में ना लगाएं दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। कोई भी डाउट हो या हो सकता है मुझसे कोई चीज़ छूट गई हो, या हो सकता है आपको लगता हो कि सर ने ये चीज़ कहीं मिस्टेक कर दी है, तो ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Thanks lot for watching and bye bye.